हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, कक्षा दस के कृषि विषय का यहाँ पे संपूर्ण हल देखेंगे। फ्रेंड्स, जितने भी छात्रों का 29 फरवरी को, ठीक है, कल के दिन जितने भी छात्रों का कृषि विषय है वह इस प्रश्न पत्र का हल जरूर देखें और इस प्रश्न पत्र को देख के ही बोर्ड के एग्जाम में आप पेपर देने जाएं, ठीक है। देखिए, ये यूपी बोर्ड के द्वारा एक प्रकार का जो कृषि का जो मॉडल पेपर वायरल किया गया है, इस पेपर के यहाँ पे आप सभी को हल बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और एक सेकंड के लिए भी इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्या होता है कि समय रहता है तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय रहेगा प्रश्न पत्र को हल करने के लिए और पूर्णांक जो रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहता है। यहाँ पे कुछ नोट दिया गया है, प्रारंभ के जो पंद्रह मिनट रहेगा प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए परीक्षार्थी को समय दिया जाता है। यहाँ पे इसके कुछ निर्देश दिए गए हैं, तो चलिए आपको निर्देश बताते हैं। देखिए, सभी प्रश्न अनिवार्य है, सभी प्रश्नों को निर्धारित अंक प्रश्नों के सम्मुख अंकित किए गए हैं। इस प्रश्न पत्र के दो खंड है, खंड अ जिसमें 20 अंक के 20 प्रश्न बहुविकल्पी होंगे, जिनका उत्तर आपको ओएमआर सीट पर देना है। ओएमआर सीट पर आपको अंकित किए जाने के पश्चात उसे आपको काटना नहीं है, न इरेजर का प्रयोग करना है, साथ में व्हाइटनर आदि का प्रयोग आपको नहीं करना रहता है। दूसरा खंड जो है 50 अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा, ठीक है। चलिए देखिए, यहाँ पे अब कृषि का जो पेपर है इसका आप सभी को हल बता देते हैं। यहाँ पे खंड अ है, खंड अ में क्या है, बहुविकल्पी प्रश्न है, ठीक है। निर्देश दिया गया है कि प्रत्येक प्रश्न के चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प का चयन करना है। आपका पहला नंबर का प्रश्न है कि जैव पदार्थ की अधिकता से भूमि का रंग हो जाता है, तो ऑप्शन दिया है लाल हो जाता है, काला हो जाता है, पीला हो जाता है या हरा हो जाता है। तो जैव पदार्थ की अधिकता के कारण जो भूमि का रंग होता है वो काला हो जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, दूसरा नंबर का, मिट्टी का जो पीएच मान है आठ से अधिक होने पर कही जाती है। यदि पीएच मान यदि आठ से अधिक होता है तो क्या होता है, क्षारीय होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, क्षारीय मिट्टी हो जाएगा। कैसा मिट्टी हो जाएगा, क्षारीय मिट्टी। यदि पीएच मान आठ, आठ है यानी सात से अधिक, अधिक है तो मिट्टी कैसा होगा, क्षारीय मिट्टी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए आप तीसरा नंबर का, कि क्षरण अवरोधी फसल कहलाता है, तो जिसे धान को कहते हैं, गेहूं को कहते हैं, मूंग को कहते हैं या जौ को। क्षरण अवरोधी जो फसल होता है वह जौ को कहते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, चौथा है कि लवणीय मृदा में विनिमय सोडियम की प्रतिशत मात्रा कितना होता है? तो आपको बताना है कि जो लवणीय मृदा होता है उसमें सोडियम की मात्रा कितना होता है। ऑप्शन 18 प्रतिशत से अधिक, 20 प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत से अधिक या पंद्रह प्रतिशत से कम। तो देखिए यहाँ पे जो सोडियम की मात्रा होती है पंद्रह प्रतिशत से अधिक होती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इस प्रश्न को आप जरूर याद कर लीजिए। अगला प्रश्न देखिए कि मृदा की जलधारण क्षमता में वृद्धि का कारण है। तो किसके कारण मृदा की जलधारण क्षमता में वृद्धि होती है? ऑप्शन है जिप्सम का प्रयोग, जैव पदार्थ मिलाना, अमोनिया सल्फेट का प्रयोग या पायराइट का प्रयोग। ठीक है, तो देखिए मृदा की जलधारण क्षमता में वृद्धि का जो मुख्य कारण देखा जाता है तो अमोनियम सल्फेट का प्रयोग जब होता है तो उस समय मृदा की जलधारण क्षमता में वृद्धि हो जाती है। इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए कि उत्तर प्रदेश में सिंचाई का पुराना एवं सस्ता साधन कौन सा है? तो देखिए ऑप्शन है तालाब है, कुआं है, झांसी है, हमीरपुर है। तो उत्तर प्रदेश में सिंचाई का सबसे सस्ता साधन क्या है? तो कुआं है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन सही है। ठीक है, अगला देखिए कि थाला विधि से सिंचाई की जाती है। तो थाला विधि का प्रयोग किसमें करते हैं? गेहूं में, उर्द में, चना या फल वृक्ष में। ठीक है, तो थाला विधि का जो प्रयोग किया जाता है, थाला बना के पानी सिंचाई किया जाता है, तो कहाँ पे किया जाता है? फल वृक्ष में किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला, शारदा नहर किस नदी से निकलती है? तो ऑप्शन है यमुना से निकलती है, घाघरा से, गोमती से या गंगा से। तो शारदा जो नहर है आपकी गंगा नदी से निकलती है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है। अगला कि पोटेशियम सल्फेट में पोटास की प्रतिशत मात्रा कितना होता है? तो यहाँ पे आपका पोटेशियम सल्फेट में जो पोटास की मात्रा होता है वो होता है पचास प्रतिशत। इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अजैव खाद है? ऑप्शन है कंपोस्ट, गोबर खाद, हरी खाद या सोडियम नाइट्रेट। यहाँ पे अजैव खाद पूछा है तो यहाँ पे सोडियम नाइट्रेट इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला ग्यारह नंबर देखिए कि डाई अमोनियम फास्फेट में नत्रजन का प्रतिशत कितना है ना, यानी नाइट्रोजन यहाँ पे होना चाहिए कि नाइट्रोजन का प्रतिशत मात्रा कितना होता है। तो आप सभी को पता है कि कितना होता है, तो बत्तीस प्रतिशत होता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए, सिकेटियर का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो ऑप्शन है बुआई में करते हैं, सिंचाई में करते हैं, चश्मा लगाने में या कटाई छटाई में। तो देखिए यहाँ पे याद रखिएगा कि सिकेटियर का जो उपयोग होता है कटाई छटाई में करते हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को बताते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, बुरकाव किया जाता है, यानी बुरकाव का प्रयोग कहाँ पे किया जाता है? तो ऑप्शन है डस्ट द्वारा, स्प्रेयर द्वारा, थ्रेशर द्वारा या कल्टीवेटर द्वारा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे बुरकाओं का जो प्रयोग किया जाता है कहाँ पे किया जाता है? तो डस्टर के द्वारा किया जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखिए कि गेहूं का वानस्पतिक नाम निम्न में से कौन सा है? ऑप्शन है विग्नोमुग्नो है, कज नस कजान है, पाइसम सटाइवन है, ट्रिटिकम एस्टिवम है। तो देखिए इस प्रश्न का जो सही जवाब होगा डी वाला ऑप्शन आपका सही होगा कि गेहूं का वनस्पति नाम जो होता है ट्रिटिकम एस्टिवम है। ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही है। अगला, रचना किस फसल की प्रजाति है? यहाँ पे रचना को बताना है किस फसल की प्रजाति है। ऑप्शन है गेहूं का, चना का, मटर का या जौ का। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे इस प्रश्न का आपका सही जवाब क्या होगा? मटर। तो देखिए रचना जो होता है किस फसल की प्रजाति है, तो मटर का है। तो इस प्रश्न का सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए सोलह नंबर का कि प्याज की खेती के लिए सर्वोत्तम भूमि कौन सा है? ठीक है, तो ऑप्शन है मटियार, दोमट, बलुई दोमट या ऊसर। ठीक है, तो प्याज की खेती के लिए सर्वोत्तम जो भूमि माना जाता है वो दोमट मिट्टी माना जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए, आम्रपाली एक प्रजाति है, अमरूद का है, आम का है, केला का है या पपीता का है। ठीक है, तो आम्रपाली जो प, एक प्रजाति है किसका है? तो आम का है। तो इस प्रश्न का सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही है। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का कि दूध दुहने की अच्छी विधि कौन सी है? ठीक है, तो अंगूठा दबाकर, चारों उंगलियों द्वारा, चुटकी द्वारा या मशीन द्वारा। ठीक है, तो दूध दुहने की जो अच्छी विधि मानी जाती है वो होता है चुटकी द्वारा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, अगला देखिए कि गाय की गर्भ अवधि होती है, यानी कि गाय की गर्भ अवधि आपको बताना है कि कितने दिन की गाय की गर्भ अवधि होती है। ऑप्शन है कि 230 दिन, 270 दिन, दो दिन या 332 दिन। ठीक है, तो देखिए 19 नंबर का जो सही जवाब आपका होगा दो सौ तिरासी दिन। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, जो 18 नंबर का प्रश्न है, 18 नंबर का आप सही मशीन द्वारा कीजिएगा ना। दूध दूहने की अच्छी विधि क्या है? मशीन द्वारा। तो डी वाला ऑप्शन इसको सही कीजिएगा। ठीक है, बीसवां नंबर देखिए, रिंड रिंडर पेस्ट रोग का कारक क्या है? तो इसको जरूर याद रखिएगा कि जो रिंडर पेस्ट रोग होता है वो किसके कारण होता है? तो ये होता है विषाणु के द्वारा। तो इस प्रश्न का सही जो ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ पे खंडबा के जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। पहले है अति लघु उत्तरी प्रश्न, तो पहला प्रश्न आप जरूर याद रखिएगा। देखिए ये सभी प्रश्न दो दो नंबर का आपका होने वाला है।
पहला प्रश्न है आपका, ऊसर भूमि के सुधार के लिए प्रयोग किए जाने वाले दो रसायनों का नाम लिखना है। यह प्रश्न आप तैयार कर लीजिए। साथ में अगला प्रश्न है कि मृदा के जलीय कटाव रोकने के दो उपाय आपको लिखना रहता है कि मृदा के कटाव को रोकना है तो आप क्या करेंगे, पेड़ पौधा लगाएँगे, मेढ़ा बना देंगे, ठीक है। इस प्रकार से आप इस प्रश्न का आंसर लिख सकते हैं। दो उपयोग लिखना था, दो उपाय ये लिखना है। अगला है कि क्षरण अवरोधी दो फसलों के नाम आपको बताना है कि क्षरण अवरोधी दो फसल कौन से हैं। अगला कि वलय विधि से सिंचाई किन किन फल वृक्षों में की जाती है, ये प्रश्न आप जरूर तैयार कर लीजिए। देखिए यहाँ पे जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों को एक बार जरूर देख लीजिएगा आप, ठीक है। वलय विधि से सिंचाई किन किन फल वृक्षों में की जाती है। अगला प्रश्न आपका जो पढ़ना है, देखिए सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न ही है आपका। डाई अमोनियम फास्फेट में नत्रजन एवं फास्फोरस की प्रतिशत मात्रा आपको कितना होता है वो बताना है। छठवां प्रश्न है कि पौधों को भूमि से प्राप्त होने वाले दो पोषक तत्वों के नाम आपको लिखना है कि कौन कौन सा पोषक तत्व मिलते हैं। अगला है प्रश्न, टमाटर का कुल एवं वानस्पतिक नाम आपको बताना है कि टमाटर का कुल और वनस्पतिक उसका नाम क्या होता है टमाटर का। इसी तरह आठवां नंबर का प्रश्न है, बागवानी में प्रयुक्त होने वाली कटाई छटाई के दो यंत्रों के नाम आपको बताना है। इसके साथ में फसल पर भूकंप के दो प्रभाव आपको बताना है कि यदि भूकंप आता है तो फसल पे क्या प्रभाव पड़ेगा, तो आप सभी को पता है कि भूकंप आने से फसल सभी नष्ट हो जाएँगे। तो यही सब आपको बस एक बार इन प्रश्नों को देख के चले जाइए, आप आसानी से इसका आंसर लिख सकते हैं। अगला देखिए प्रश्न आपका है कि फल एवं सब्जी सुखाने की मुख्य दो विधियों को बताना है कि फल को सुखाना है या सब्जी को सुखाना है तो आप कैसे सुखा सकते हैं, उसकी दो विधि को बताना था। यहाँ पे देखिए अति लघु उत्तरी प्रश्न आपका है, यह भी सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, लेकिन यहाँ पे देखिए प्रश्न पढ़िएगा, किन्हीं चार प्रश्नों के उत्तर देना है, प्रत्येक प्रश्न चार अंक के हैं। ये देखिए आपका ग्यारह नंबर का है कि लवणी मृदा बना बनने के पाँच कारण का उल्लेख करना है, ये प्रश्न है। अगला है सिंचाई की ड्रिप विधि क्या है, इसके तीन लाभों का उल्लेख करना है। अगला प्रश्न, जल विकास से लाभ एवं हानियाँ क्या होता है, ठीक है, तो जल निकास से लाभ क्या है और उसकी हानि क्या है, इसके बारे में आपको बताना है। चौदह नंबर का भू परिष्करण के उद्देश्य आपको लिखना है। पंद्रह नंबर का जो है गृह उद्यान से आप क्या समझते हैं, इसके महत्व को व्याख्या कीजिए। टोटल चार चार नंबर के सभी प्रश्न हैं। अगला प्रश्न आपका है कि पशुओं को आदर्श आहार के दो गुण, जितने भी प्रश्न बता रहे हैं एक बार इन प्रश्नों का आंसर जरूर देख के आप जाइएगा फ्रेंड, आपको यही प्रश्न बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा, ठीक है।
सत्रह नंबर है कि गाय के थन को चित्र द्वारा प्रदर्शित करना है। अगला प्रश्न कि पशुओं के गोला घूंट रोग के लक्षण आपको बताना है। तो ये सभी प्रश्न आप ज़रूर तैयार कर लीजिए। अब देखिए यहाँ से आपका विस्तृत उत्तरी प्रश्न आपका है। निर्देश दिया है कि किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देना है, प्रत्येक प्रश्न सात अंक के हैं, ठीक है, यहाँ पर सात सात अंक का ये सभी प्रश्न है। उन्नीस नंबर का है कि धान की खेती का वर्णन निम्नलिखित शीर्षकों के अंतर्गत करना है, यानी धान की खेती जो करना है, पहले आप क्या करेंगे, पहला नंबर भूमि का चुनाव करें एवं तैयारी कैसे, भूमि भूमि का चुनाव करेंगे, कैसे धान की खेती के लिए उसकी तैयारी करेंगे। दूसरा है कि दो उन्नति प्रजातियाँ धान का आपको लिखना पड़ेगा, इसमें बुआई का समय, अंतरण एवं बीज दर प्रति हेक्टेयर कितना होता है ये बताना पड़ेगा। खाद एवं उर्वरक प्रति हेक्टेयर कितना है, उपज की प्रति हेक्टेयर कितना होना चाहिए, ये सभी आपको पॉइंट दिए, इन पॉइंटों पे आपको धान की खेती के लिए लिखना पड़ेगा। इसके अलावा देखिए अगला प्रश्न है आपका बीसवां नंबर का कि आलू की खेती का वर्णन निम्नलिखित शीर्षकों के अंतर्गत करना है। ये आपका हेडिंग बनाना है आलू के लिए और इस पे आपको लिखना है। जैसे भूमि का चुनाव तैयारी, मतलब आलू की खेती करना है तो भूमि कैसे बनाएँगे, उसकी तैयारी कैसे करेंगे, आलू की दो उन्नतशील प्रजातियाँ लिखना है, बुआई के समय अंतर एवं बीज दर, बीज दर प्रति हेक्टेयर कितना होना चाहिए, खाद एवं उर्वरक प्रति हेक्टेयर कितना आप लेंगे, उपज प्रति हेक्टेयर कितना होना चाहिए, ये सभी आपको लिखना है। इसके अलावा देखिए प्रश्न आपका दिया है 21 नंबर का कि टमाटर की खेती के वर्णन के लिए निम्नलिखित शीर्षक दिया है, वही आपका जो शीर्षक ऊपर बताए वही सब शीर्षक हैं। तो टमाटर की खेती करना है तो भूमि के चुनाव कैसे करेंगे, उसका तैयारी कैसे करना है, दो उन्नतशील प्रजातियाँ टमाटर का लिखना पड़ेगा। नर्सरी तैयार करने के लिए विधि एवं बीज दर प्रति हेक्टेयर कितना होगा, खाद एवं उर्वरक प्रति हेक्टेयर कितना लेना पड़ेगा, उपज प्रति हेक्टेयर कितना होगा, ठीक है। बाईसवां नंबर का सवाल है, देखिए यहाँ पे आपको चार प्रश्न दिया, इन चारों प्रश्न में से सिर्फ दो ही प्रश्न आपको करना है जो कि ऊपर निर्देश में लिखा था, इसलिए जितने भी प्रश्नों को किया जाता है ध्यान से निर्देश को पढ़ा जाता है, ठीक है। आम की खेती का वर्णन निम्नलिखित शीर्षकों के अंतर्गत करना है। यदि आम की खेती आपको करना है तो आपको भूमि का चुनाव कैसे करेंगे, उसकी तैयारी कैसे करेंगे, दो उन्नतशील प्रजातियाँ लिखना है, खाद एवं उर्वरक कौन सा प्रयोग करेंगे, पौधे लगाने का समय एवं दूरी कितना होना चाहिए, सिंचाई का समय एवं विधि, आपको ये सब बताना पड़ता है। जितना ये शीर्षक दिया है इसका हेडिंग बनाएँगे और इसके बारे में आप बताएँगे। तो चार प्रश्न आपका दिया था, इन चारों में से दो प्रश्न करना था। देखिए फ्रेंड्स, उनतीस फरवरी को कल आपका सभी का पेपर है। आज रात को भी इस पेपर को आप देख लेते हैं और इन सभी प्रश्नों को तैयार कर लेते हैं। तो कल सेम टू सेम जितने भी प्रश्न बताएं यही सेम टू सेम प्रश्न आने वाले हैं, तो सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार करके चले जाइए। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।